Friends, welcome to our channel share market solution 24 into seven में आपका स्वागत है। और आज हम लोग जिस शेयर के बारे में अभी डिस्कस करने जा रहे हैं वो है बोरोसिल लिमिटेड का share, sorry Boris Borosil renewable का शेयर है। और यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि अभी जो ट्रेड कर रहा है इसने अपर सर्किट लिया है पाँच परसेंट का, और जो ये लेवल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और इस वीडियो को आगे मैं डिस्कस करने के पहले चाहूँगा जो लोग नए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करने के साथ जो है बेल आइकन जरूर दबाते ताकि ये वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन उनको टाइम पे मिल जाए और उससे प्रॉफिट ले पाए। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ इसका चार्ट का, उसके बाद इसका हम लोग फंडामेंटल भी देख लेंगे और आने वाले समय में फ्यूचर ग्रोथ क्या है दोस्तों वो भी बात करेंगे, ताकि आपको एक भरोसा मिले कि इस शेयर में यदि लॉन्ग टर्म में हम लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं तो क्या प्राइस मिल सकता है और क्या नहीं मिल सकता है, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग पहले चार्ट की बात करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग दोस्तों ये अक्टूबर से, अक्टूबर 20 से। तो देखिए अक्टूबर 20 में इसने जो है आप देखिए उन्नीस अक्टूबर को इसने जो है एक जंप लगाया था सेवेंटी नाइन रुपीज़ से हंड्रेड एट पे, तो यानी यानी बीस तीस परसेंट का यहाँ पे उछाल दिया था। और फिर इस लेवल के बाद जो है इसने ड्रैग किया था और यहाँ पे जो है दोस्तों एक देखिए इस लेवल में मतलब वन हंड्रेड टेन से लेकर आपका एटी सिक्स के लेवल को फिर इसने टच किया था और इस बीच में लगभग जो है कॉन्सोलिडेट किया था। धीरे धीरे फिर हंड्रेड के ऊपर जब इसने निकला है तो यहाँ पर देखिए चूंकि हंड्रेड पे देखिए वन टू थ्री तो थ्री फोर टाइम्स इसने हंड्रेड पे जो है एक रेजिस्टेंस लिया था, लेकिन जब हंड्रेड पे निकला दोस्तों तो वहाँ से जो कि यहाँ पे क्लोजिंग भी हंड्रेड की हुई थी, तो वहाँ से इसने जो है हंड्रेड फिफ्टीन यानी फिफ्टीन परसेंट का अप मूव दिखाया और जो हाई लगाया था इसने हंड्रेड एटीन का लगाया था और हंड्रेड एटीन पे इसने कुछ समय गुजारा और हंड्रेड एटीन क्रॉस होने के बाद इसने वन ट्वेंटी थ्री देन आप देखिए वन थर्टी नाइन का एक हाई लगाया। मैं इसलिए देखिए बात कर रहा हूँ कि ये चलता कैसे है शेयर, इसलिए मैं इसको इसको ध्यान से देखिए। फिर यहाँ पे बात कर ले एक हाई लगाया था देखिए और रेजिस्टेंस फेस किया था, इसके ऊपर जब निकला तो जब आप देख रहे हो यहाँ एक रेड कैंडल बना रहा है, फिर नीचे आ रहा है और आपका बेस दिख रहा है यहाँ पे दिख रहा है, तो आपको यहाँ पे खरीदना चाहिए। इस तरह से चार्ट को पढ़ने की कोशिश कीजिए, जरूरी नहीं है कि मैं ही बताऊँ तो भी आप, आप खुद भी बोरोसिल में यदि आप इंटरेस्टेड हो तो बोरोसिल का चार्ट को देखिए और हमेशा वॉच लिस्ट में रखिए कहाँ पे खरीदना है कहाँ पे बेचना है। तो यहाँ पे हमने जब देखा तो देख, देखिए यहाँ से जब निकला है आपका ये टाइम था आपका फोर्टीन ऑफ दिसंबर का, और यहाँ से जब निकला है तो 180 का इसने हाई लगाया था। कब? इसने जब 141 के लेवल को ब्रेक किया था। अब वो कब ब्रेक किया था? 11 दिसंबर को और 14 दिसंबर को। और यहाँ पर देखिए फिर नीचे आया था और सपोर्ट कहाँ लेगा, इस लेवल पे लेगा, ये सीखिए, क्योंकि यहाँ पे इसने एक क्लोजिंग दी थी, बड़ा कैंडल बनाया था, 158 पे क्लोजिंग दी थी और वहां से ये हाई लगाया था। तो आपका यही स्टॉप लॉस होना चाहिए और या तो यहाँ पे एक्यूमुलेट करके और इसको स्टॉप लॉस लेके चलेंगे। फिर यहाँ पे देखिए इसने जो हाई लगाया, फिर देखिए ये लेवल था 221 का और वहाँ से इसने इंट्राडे में नीचे तक गया था, लेकिन उसने क्लोजिंग जो है ऊपर की तरफ दी थी, तो यहाँ पे कोई निकलने की ज़रूरत नहीं थी। और यहाँ बात करें फिर जो है इसने जो इसके ऊपर बंद हुआ, जो क्लोजिंग थी उसके ऊपर, उसके नीचे जो लेवल था, फिर इस लेवल पे आया था 222 पे। सपोर्ट देखते रहिए। फिर यहाँ पे, फिर यहाँ से गैप अप ओपनिंग किया था और एक लो लगाया था 265 का, और जो क्लोजिंग दिया था इसने 280 का। तो 280 का लेवल अभी चूंकि चल रहा है तो इसको हम लोग मार्क कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए 280 का लेवल जो है, सॉरी थोड़ा सा, तो 280 का लेवल जो है देखिए यहाँ पे सपोर्ट का काम कर रहा है कई लेवल पे, और रेजिस्टेंस का यहाँ देखिए यहाँ सपोर्ट का काम किया। फिर आपका बात करें 280 का लेवल यदि आप देखें यहाँ पे, यहाँ पे देखिए रेजिस्टेंस का काम किया, और यहाँ पे देखिए 280 290 का जो लेवल था और यहाँ पे जो लो था 271 का, तो ये एक देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम किया था, तो नियर टर्म में यही सपोर्ट का काम भी किया है। और नियर टर्म में देखा जाए तो इसने जो हाई लगाया 50 का, फिर एक ड्रैग किया था 170 तो 277 का, तो यहाँ पे आपको हम हमेशा एक चांस लेना हो तो यहाँ पे खरीद सकते हैं। और अभी जिस लेवल पे है, यदि कल की ओपनिंग मैं बता दूं आपको, यदि ओपनिंग जो है 228 के ऊपर होती है देन आप एक पोजीशन बना सकते हैं, और या नहीं तो आप हाँ 228 के ऊपर ओपनिंग होती है तो आप पोजीशन बनाइए। और टारगेट आपका जो होगा दोस्तों वो 42 का फर्स्ट टारगेट होगा, और यदि 42 के ऊपर निकलता है तो 42 को ट्रेल कीजिएगा एज ए स्टॉप लॉस, और जो आपका टारगेट होगा 49 का, यदि 49 ऊपर निकलता है दोस्तों तो 49 को आप क्या करेंगे, स्टॉप लॉस लेंगे और इसके ऊपर बने रहेंगे। और यहाँ से जो अपमूव आने के चांसेस हो सकते हैं दोस्तों, देखिए जब इसने ड्रैग किया था उसी हिसाब से मैं बताता हूँ, टू थ्री ट्वेंटी थ्री पे काफ़ी समय इसने जो है टाइम बिताया है, कब से बिताया है देखिए ये लेवल है दिसंबर से, और आज का जो लेवल है यानी 8-9 महीने ये कंसोलिडेट कर चुका है दोस्तों इस लेवल पे। तो आप इसको मार्क कीजिए, यहाँ पे ये कंसोलिडेट कर चुका है, और यहाँ पे देखिए इसी लेवल पे आज के डेट में जो अपर सर्किट लगी है, तो कल को अपर फिर से अपर सर्किट लगती है, तो ये या आपको टाइम मिलता है, सर्किट टूटता है तो वहाँ पे थोड़ी मात्रा में एक्यूमुलेट कीजिए, 4-5 हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं, और वहाँ पे देखिए क्या होता है, सीखने की कोशिश कीजिए। और फिर जो है यदि और यदि आपको 33 पे भी मिलता है तो वहाँ खरीदिए, 33 के ऊपर लगाइए वहाँ खरीदिए, तो प्राइस जो है ऊपर की तरफ लगाइए वहाँ से खरीदिए, या नीचे की तरफ लगाइए तो फिर आप जो है थ्री सेवन का एक बेस रख सकते हैं जहाँ से आप खरीद सकते हैं। तो दो लेवल है, या तो 33 के ऊपर खरीदिए या थ-, या ट्वेंटी थर्टी के ऊपर खरीदिए या 107 के आसपास में खरीदिए। तो दो लेवल है, और यहाँ से टारगेट जो आपको मिलेगा दोस्तों वो काफ़ी अच्छा मिलेगा। देखिए क्योंकि ये कंसोलिडेशन काफ़ी समय का था और यहाँ देखिए काफ़ी समय तक इस, इन तीन लेवल में इसने जो है इस लेवल में काफ़ी समय बिताया है। तो बेसिक आपका जो स्टॉप लॉस, अ, लॉन्ग टर्म का होगा वो 294 का होगा। 294 पे हमेशा खरीदना, 294 से आपको 261 तक। बात कर ले दोस्तों इनका टेक्निकल का, तो टेक्निकल पर हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे यदि 14 डेज इनका जो है आप ऐसे ही देखिए 63 पॉइंट के आसपास है, तो काफ़ी अभी कंफर्टेबल जोन में है यहाँ पे। और होल्डिंग की बात कर ले दोस्तों, यहाँ पे होल्डिंग की बात कर ले तो यहाँ पे देखिए इसमें जो है डिक्रीज एफ ने डिक्रीज किया है 1.73 परसेंट और 1.89 परसेंट डिक्रीज म्यूचुअल फंड का है, कोई प्लेज नहीं है। तो यहाँ पे और एफ आई का 5.26 परसेंट जो है इसमें हिस्सेदारी है और अच्छा खासा जो है प्रमोटर की होल्डिंग है 61.78 परसेंट के आसपास। तो यहाँ पे ठीक ठाक है। और न्यूज़ की बात कर ले कि न्यूज़ और इवेंट तो नहीं है तो वहाँ पे देख लेते हैं। तो बोरोसिल और डेन नेटवर्क पर खरीदारी की राय दी गई है, ये बहुत पुराना न्यूज़ है। तो ये सारी चीज़ें थी। और बात कर लें इनका जो है काम किस में करती हैं, तो दोस्तों ये दो ये जो है मोनोपोली रखती है आपका जो है सोलर पैनल सोलर पैनल में जो ग्लास बनता है वो उस पर ये मोनोपोली रखती है। और आने वाले समय में अच्छा खासा गवर्नमेंट का भी इनिशिएटिव है जीरो कार्बन इमिशन इमिशन का, तो वहाँ पे इनको फ़ायदा मिलेगा। और 2022 तक जो इन्होंने गवर्नमेंट ने अच्छा खासा लक्ष्य रखा है रिन्यूएबल एनर्जी के लिए, तो वहाँ पे ग्लास के डिमांड जो है सोलर ग्लास के, और चूँकि सोलर ग्लास चाइना से भी इंपोर्ट कम हो पा रहे हैं तो बोरोसिल जो है यहाँ पे अच्छा खासा जो है ये इसके दाम मिल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें बहुत ही पॉजिटिव हैं और आने वाले समय में इसमें जो है अच्छा खासा टारगेट मिल सकता है, मेरा मानना है। और एक जो है इन्वेस्टमेंट के नज़रिए से भी देखा जा सकता है बोरोसिल को विथ बैलेंस पोर्टफोलियो के लिए। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें थी और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।